Churu से लोकसभा टिकट उम्मीदवार इनको बनाया गया है bjp से, सबसे पहले प्रतिक्रिया जानना चाहिए।
सबसे पहले मैं माननीय प्रधानमंत्री जी को बहुत बहुत बधाई और धन्यवाद देना चाहता हूं। एक दिव्यांग खिलाड़ी को उन्होंने भरोसा जताया है मेरे पे, और कहीं ना कहीं आज देश के जो पाँच से सात करोड़ दिव्यांग लोग हैं उनमें कितना खुशी का माहौल होगा। एक खेल जगत के खिलाड़ी को टिकट मिल रही है, खिलाड़ियों में कितना जोश होगा, युवाओं में आज बहुत जोश है। विशेष तौर पे एक किसान के बेटे को टिकट दी है ये, तो कहीं ना कहीं किसान बिरादरी में कितना जोश होगा आज के दिन। और
रा, Rahul Kaswan जी से किस तरह आप तालमेल बिठाएंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं जो मतभेद हैं वो आ सकते हैं सामने।
राहुल जी मेरे बहुत अच्छे फ्रेंड हैं और राहुल जी हमारे ऊर्जावान व्यक्ति हैं और राहुल जी बहुत अच्छा काम करेंगे हमारी पार्टी के लिए। और मुझे आशा है और पूर्ण विश्वास है कि हमारी बहुत बड़े अंतर से वहाँ पे जीत होगी।
आप सबसे बड़ी, लगातार जब भी आप मेडल जीत के आते थे तो पीएम नरेंद्र मोदी सीधे आपसे बातचीत करते थे, तो कभी आपने सोचा था कि राजनीति में भी इस तरह आ पाएंगे?
नहीं, मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था मेरी लाइफ में। और ए, <laughs> मैं तो ये मानता हूँ कि मैं किसान का एक साधारण बेटा किसान का, और आज यहाँ तक, तो यही सबसे बड़ी बात, जब मुझे पद्म भूषण अवार्ड मिला था तो मैंने कहा मेरे जैसे ग्रास रूट के व्यक्ति को पद्म भूषण जैसा अवार्ड पहली बार मिला है डिफरेंटली एबल को। तो उन्होंने, माननीय प्रधानमंत्री जी ने सब स्पष्ट कहा कि देवेंद्र जी वो समय चला गया जब दिल्ली और मुंबई में पुरस्कार मिलते थे, आज उन लोगों को पुरस्कार मिलेंगे जिन्होंने काम किया इस देश के लिए।
खेल और अब राजनीति में किस तरह से सामंजस्य बिठाएंगे, खेलों से जुड़े रहेंगे लगातार?
देखते हैं, अभी इतना जल्दबाजी में कहना शायद जल्दबाजी होगी, और जो भी करेंगे मैं मेरे देश के लिए अच्छा करूँगा।
बिल्कुल, devendra jhajharia ने बताया किस तरह से आ, उनका करियर रहा और जो मोदी ने उन पर जो विश्वास जताया है तो उस पर पूरा खरा उतरने का वो प्रयास यहाँ पर करने वाले हैं। The nagari media के लिए आदित्य आत्रे।